हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक भार्गव, BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ की ग्रामीण योजनाएं। देखिए इसके अंदर हर छोटी से बड़ी योजनाओं को कवर किया गया है MCQ के रूप में, तो आप लोग ये video देखकर ही जाइएगा, ठीक है, और video को पूरा देखिएगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। देखिए video स्टार्ट करने से पहले एक आप लोगों से एक बात और कि अगर जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। कोई फोर्स नहीं है सब्सक्राइब करने में। अगर video आप लोगों को अच्छे लग रहे हैं तभी सब्सक्राइब करें, अन्यथा ना करें, ठीक है। video को अपने दोस्तों के साथ में अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करना ना भूलें अगर video आप लोगों को अच्छा लगता है तो, अन्यथा आप डिसलाइक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसके अंदर में पहला जो क्वेश्चन है वो है छत्तीसगढ़ रमन जन पर्यटन योजना। देखिए यहाँ रमन लिखना भूल गया है, तो ये रमन जन पर्यटन योजना कब से लागू की गई थी? जितने भी योजनाएं जो लागू की गई थी उनके डेट बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये किया गया था 15 अक्टूबर 2016 को। 15 अक्टूबर को उनका जन्म दिवस होता है, किनका? मुख्यमंत्री जी का। उसके बाद में देखते हैं मुख्यमंत्री अमृत योजना का सुभारंभ मुख्यमंत्री ने किस जिले से किया था? तो देखिए यहाँ पर किस जिले से किया था, तो सुकमा जिले से किया था। और कब किया था? 29 अप्रैल 2016 को। इस योजना के अंतर्गत में क्या दिया जाता है? तो 100 मिलीलीटर दूध, सुगंधित दूध दिया जाता है 3 से 6 वर्ष के बच्चों को, ठीक है। 3 मई 2016 को किस स्थान से मुख्यमंत्री में महतारी जतन योजना का सुभारंभ किया था? तो ये किया था सोनहत कोरिया जिले से। इसके बाद में देखते हैं छत्तीसगढ़ स्टार्टअप योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो ये किया गया था 13 सितंबर 2016 को, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं कि प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का शुभारंभ छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में कब किया गया था? तो ये किया गया था 13 अगस्त 2016 को। उसके बाद में देखते हैं कि हमारे छत्तीसगढ़ योजना शुरुआत कब की गई थी? तो ये किया गया था 1 जुलाई 2016 को। इसके बाद में देखते हैं कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबन मिशन छत्तीसगढ़ में कब स्टार्ट किया था? रूबन का मतलब क्या होता है? कल भी मैंने आप लोगों को शायद video में बताया था कि रू माने रूरल, अर्बन माने अर्बन, तो ग्रामीण और शहरी दोनों को एक साथ मिलाने की योजना, ठीक है। तो कब स्टार्ट किया गया था? ये किया गया था 21 फरवरी 2016 को। कहाँ किया गया था? तो राजनांदगांव में किया गया था, डोंगरगढ़ में। प्रधानमंत्री ने खुद स्टार्ट किया था ये योजना। उसके बाद देखते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूबन मिशन छत्तीसगढ़ के तहत बनने वाले 4 क्लस्टरों की जिम्मेदारी किसको सौंपी गई थी? तो देखिए क्लस्टर का मतलब होता है एक क्लस्टर के अंदर में 6 से 7 गांव या 8 गांव, ठीक है। उसका मतलब एक क्लस्टर होता है। दो क्लस्टर का मतलब क्या होता है कि उसके अंदर 6 से 7 गांव और, ठीक। तो इस प्रकार क्लस्टर होते हैं। <clears throat> क्लस्टर एक तरीके से और होते हैं, गैर जनजाति क्लस्टर और जनजाति क्लस्टर, ठीक है। तो कहाँ किसको जिम्मेदारी सौंपी गई थी? ये सौंपी गई योजना तथा वास्तुकला संस्था, ये ये कहाँ है? तो ये भोपाल में। उसके बाद में दूसरे संस्था है एनआईटी रायपुर, तो दोनों इसके आंसर हैं, एनआईटी रायपुर और योजना तथा वास्तुकला संस्था। क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, देख के जाइएगा। इसके बाद में देखते हैं कि मई 2016 को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह ने मुख्यमंत्री पुलिस आवास योजना का शुभारंभ क्या बोल के किया था? तो ये नीली नीलिमय है शायद, एक थोड़ा कंफ्यूजन है, नीलिमय है मेरे ख्याल से, ठीक है, इसको देख लीजिएगा। तो नीलिमय बोलकर किया था।
10 मई 2016 को सुगम भारत योजना के अंतर्गत 50 शहरों का चयन किया गया था, जिसमें छत्तीसगढ़ की किस शहर को चुना गया था? तो सुगम भारत योजना में रायपुर को 50 शहरों में चुना गया था छत्तीसगढ़ के, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं ग्यारहवां, बस्तर नेट परियोजना का शुभारंभ मुख्यमंत्री ने कब किया था? तो ये किया था 15 अगस्त 2016 को। इसके बाद में सौर सुलझा योजना का शुभारंभ भारत के प्रधानमंत्री ने कब किया था? तो ये 1 नवंबर को किया था, खुद छत्तीसगढ़ आकर किया था 1 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। उसके बाद में देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में हरित क्रांति विस्तार योजना कब से लागू की गई थी? तो ये आपके कुछ एग्जाम के लिए ADEO एग्जाम में ये सिलेबस भी है हरित क्रांति, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो ये हुआ था 2010-2011। इसके बाद देखते हैं सीजी स्वान 2.0 प्रणाली योजना का शुभारंभ देश के गृह मंत्री ने कब किया था? तो ये किया था 5 नवंबर 2016 को, ठीक है। क्या देखते हैं कि राज्य पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग का छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण विकास संस्था कहाँ स्थापित किया गया है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये किया गया था निमोरा रायपुर में, ठीक है। इसके बाद देखते हैं सोलहवां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ रूबन मिशन का आरंभ किस स्थान से हुआ था? तो ये हुआ था राजनंदगांव से, ठीक है। खुद प्रधानमंत्री मोदी जी यहाँ पर आकर इस मिशन की शुरुआत किए थे। इसके बाद में देखते हैं कि छत्तीसगढ़ निर्धन कन्या सामूहिक विवाह योजना का नवीन नाम क्या रखा गया है? तो इसका नवीन नाम रखा गया है मुख्यमंत्री निर्धन कन्या सामूहिक विवाह योजना, ठीक है। छत्तीसगढ़ में कृषि यंत्रीकरण, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यंत्रीकरण प्रोत्साहन योजना किस नाम से संचालित है? तो ये है बलराम यंत्रीकरण प्रोत्साहन योजना, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं कि उन्नीसवां क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। तो मुख्यमंत्री बाल भविष्य सुरक्षा योजना विद्यार्थियों के लिए आवासीय विद्यालय किस नाम से संचालित किए जाएंगे? ठीक है, इसके अंदर में अनुसूचित जाति जनजाति के बच्चों को प्रोत्साहित करने और उनको आवास एक ही विद्यालय के अंदर में देने के लिए ये क्या नाम रखा गया है? तो प्रयास नाम रखा गया है, ठीक है। छत्तीसगढ़ के महान सपूतों के गांवों को आदर्श गांव में विकसित करने वाले योजनाओं का नाम क्या है? योजना का नाम क्या है? तो उसका नाम है छत्तीसगढ़ गौरव योजना, ठीक है। महान सपूतों वीरों के नाम पर, तो उसका ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा? देखिए इससे आपको ऑप्शन से पता चल जाएगा कि छत्तीसगढ़ गौरव योजना। उसके बाद में बाईसवां क्वेश्चन देखते हैं कि छत्तीसगढ़ रायपुर विकास प्राधिकरण का बहुचर्चित ड्रीम प्रोजेक्ट का नाम क्या है? तो उनका नाम है कमल विहार योजना, इनका ड्रीम प्रोजेक्ट। उसके बाद देखते हैं राष्ट्रीय योजना आयोग ने छत्तीसगढ़ शासन द्वारा संचालित किन योजनाओं को संपूर्ण देश में लागू करने का निर्णय लिया था? तो ये तीनों की तीनों योजनाओं को संपूर्ण छत्तीसगढ़ में लागू करने की क्या किया निर्णय लिया गया। तो इसके अंदर में है फुलवारी योजना, श्रमिक मैतृत्व योजना, ये मैतृत्व है, ठीक है। उसके बाद में सर्टिफिकेट नमक देने की योजना, यानी कि इसका आंसर है उपरोक्त सभी। इसके बाद में देखते हैं कि मुख्यमंत्री बाल हृदय सुरक्षा योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ शासन द्वारा कितनी सहायता राशि प्रदान की जाती है? तो ये की जाती है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये। और रायपुर के Escort hair care Ramakrishna hospital Raipur, Apollo BSR, ठीक है, अस्पताल भिलाई, अपोलो अस्पताल बिलासपुर, नारायण हृदय अस्पताल रायपुर और श्री बालाजी सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल रायपुर, इनमें इलाज करवाया जा सकता है, ठीक है। इसके अंदर में वर्ष भी पूछा जाता है तो एक से लेकर पंद्रह वर्ष तक के बच्चों को, ठीक है। मुख्यमंत्री बाल श्रवण योजना के शुभारंभ का माह वर्ष क्या है? तो ये है अप्रैल 2010, ठीक है। जो बच्चे सुनने और बोलने में सक्षम नहीं होते उनके लिए ये योजना लागू की गई थी, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं कि छत्तीसगढ़ में सूरज धारा का संबंध किससे है? तो ये एक क्या है, योजना है, बीजों को अदला बदली करने वाली योजना, इससे संबंध है। इसके बाद देखते हैं कंप्यूटर से भू अभिलेख उपलब्ध करने संबंधित योजना, ये सभी कोई जानते हैं कि ये है भुइयां योजना, ठीक है। एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। इसके बाद में सत्ताईसवां क्वेश्चन बोलता है कि छत्तीसगढ़ के पचासी आदिवासी विकास खंडों में कौन सी योजनाएं चल रही है? तो ये कौन सी योजनाएं चल रही है? तो ये चना प्रदाय योजना चल रही है, ठीक है, प्रदान करने की योजना, चना प्रदान करने की, ठीक है। इसके बाद में सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना उपलब्ध नहीं है तो 25 वर्ष से अधिक के बेरोजगारों को, देखिए पेंशन यहाँ पर लिखा गया है, आप इसको कॉमन सेंस से भी हल कर सकते हैं कि पेंशन योजना, तो 25 वर्ष से अधिक के लोगों को पेंशन कहाँ मिलती है? ये तो रोजगार योजना है, ठीक है। जो भी रोजगार योजना पेंशन योजना से अलग होता है क्योंकि ये सामाजिक सुरक्षा योजना के अंतर्गत पेंशन योजनाएं आती है, ना कि बेरोजगार उन्मूलन या गरीबी उन्मूलन योजना नहीं आती इसके अंतर्गत में, ठीक है। रोजगार गारंटी योजना नहीं आती इसके अंदर में, सामाजिक सुरक्षा के अंदर में। तो ये ऑप्शन से आप टिक कर सकते हैं कि 25 वर्ष से अधिक बेरोजगार, ठीक है। बाकी सब तो क्या है देख लीजिए, यहाँ पर 50 वर्ष से अधिक है, 60 वर्ष से अधिक है, तो इनको पेंशन योजना का लाभ मिलेगा। इसके बाद में देखते हैं उनतीसवां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ सरकार की कुछ योजनाओं का नाम बदला गया है, तो कौन सी योजना का नाम बदला गया है इनमें से देखिए, तो इंदिरा गांधी आवास योजना क्या हो गई है, अटल आवास योजना बन गई है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं छत्तीसगढ़ में चल रही योजनाओं को सुमिलित करिए, तो देखिए यहाँ आंसर तो नहीं लिया गया है, तो चलिए आंसर बनाते हैं, ठीक है। तो निर्मला घाट योजना, तो निर्मला घाट योजना के अंदर में देखिए शहरी गरीबी आवासीहीनों हेतु नहीं होगा। निस्तारी तालाब घाट, तो देखिए ये देखिए जुड़ गया कि घाट योजना, तो निस्तारी तालाब घाट योजना, ठीक है। उसके बाद देखते हैं छत्तीसगढ़ अमृत नमक, तो छत्तीसगढ़ अमृत नमक ये निःशुल्क है, तो छत्तीसगढ़ अमृत नमक निःशुल्क सामाजिक वितरण है। अन्नपूर्णा दाल भात, तो ये पाँच रुपये में भर पेट मिल जाता है। और अटल आवास योजना, तो ये गरीबी शहरी आवासीय योजना, तो देखिए ये आंसर बन गया, ठीक है। तो आप अपने आप से पढ़ेंगे दो बार या तीन बार, दो या तीन ऑप्शन मैच हो जाएगा, उसके बाद ऑटोमेटिक बाकी सब बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं एग्जाम के अंदर में भी। देखिए यहाँ आंसर लिया नहीं गया था, बना लिया गया यहीं, तो वैसे ही आप भी बना सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद देखते हैं इकतीसवां क्वेश्चन, किस योजना के तहत ग्रामीण महिलाओं को स्वास्थ्य सेवा प्रदाय की जाती है? तो ये की जाती है आयुष्मती योजना के तहत, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं तालाब में महिलाओं हेतु अलग घाट बनाने हेतु कौन सी योजनाएं चलाई जा रही है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये निर्मला घाट योजना चलाई जा रही है, एग्जाम में पूछने लायक क्वेश्चन है। इसके बाद देखते हैं ग्रैन बैंक योजना संबंधित है, तो ये संबंधित है आदिवासी क्षेत्र में खाद्यान्न सुरक्षा के लिए। देखिए अभी इसके बारे में पढ़िएगा, ग्रैन बैंक में बहुत घोटाला चल रहा है, लगभग 20, कल ही मैंने न्यूज़ सुना शायद 20 करोड़ का घोटाला इस बैंक के जरिए हुआ है। जहाँ क्या ही रखा जाता है, तो यहाँ चावल गेहूँ का अन्न भंडार या उस टाइप का एक बैंक हुआ करता है जिसमें आदिवासी क्षेत्र में खाद्यान्न उपलब्ध कराए जाते हैं, लेकिन यहाँ घोटाला चल रहा है, देख लीजिएगा एक बार, न्यूज़ में आता रहता है। सुखद सहारा योजना संबंधित है, सुखद सहारा योजना महिलाओं के पेंशन से संबंधित है, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं छत्तीसगढ़ में बुनकरों के लिए संचालित एक प्रमुख योजना, तो ये है महात्मा गांधी बुनकर बीमा योजना, बहुत महत्वपूर्ण है, देख के जाइएगा। इसके बाद में है जुलाई 2013 से प्रारंभ छत्तीसगढ़ वरिष्ठ मीडिया कर्मी सम्मान योजना के अंतर्गत कितने वर्ष से अधिक उम्र के पत्रकारों को प्रति माह पाँच हजार रुपये सम्मान निधि दी जाएगी? तो ये है बासठ वर्ष से अधिक, ठीक है। छत्तीसगढ़ में क्या चल रहा है, बासठ वर्ष से रिटायरमेंट वाला जो प्लान चल रहा है, ठीक है, तो ये बासठ वर्ष से अधिक लोगों को दी जाएगी। तो ये हमारे कुछ MCQs थे। अगर आपको अच्छा लगता हो वीडियो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए मैं एक बार फिर से आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि सब्सक्राइब तभी करें जब आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तभी सब्सक्राइब करें, कोई फोर्स नहीं है यहाँ पे। और कई बच्चे जो मेरे से कह रहे हैं कि मैं कोचिंग नहीं करना चाहता, आपके वीडियो से ही पढ़ूंगा, ये बहुत गलत बात है। आप जाकर अपनी कोचिंग ज्वाइन करिए, वहाँ से पढ़िए और आपको यहाँ से भी पढ़ना है, ताकि सभी जगह से आप लोग पढ़ना नहीं है यहाँ से, यहाँ से सिर्फ देखना है, आप लोगों को समझने की कोशिश करिए। ये सिर्फ आप लोगों के हेल्प के लिए वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक है, ताकि आपको सहूलती प्रदान हो सके। आपको किताबों से पढ़ने में बोर फील होता है, इसलिए ये वीडियोस बनाए जाते हैं, ठीक। ऐसा नहीं है कि वीडियोस को ही देखकर आप एग्जाम निकाल लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। घर में भी पढ़ाई करिए, अपनी कोचिंग में भी पढ़ाई करिए और वीडियो को भी साथ साथ में देखिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।